So guys welcome back to my YouTube channel. तो आज हम पढ़ने वाले हैं most expected question chapter one के। बेसिकली इस चैप्टर में मैं आपको जितने भी इस चैप्टर से रिलेटेड एमसीक्यूज हैं वो कवर करवाऊँगी और इसके अलावा कोई भी ऐसा एमसीक्यू नहीं होगा जिसको आप स्किप कर दें, आपसे नहीं हो, अगर आप इतने एमसीक्यूज को डन कर लेते हैं तो। चलिए स्टार्ट करते हैं वन बाय वन क्वेश्चंस को। तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या है आपका? फर्स्ट क्वेश्चन कहता है कि which of the statement about reaction below the incorrect, यानी इनमें से कौन सी जो स्टेटमेंट है वो गलत है। क्वेश्चन क्या है, देखो पी ओ प्लस सी, यानी कि पी बी होता है यहाँ पर लेड, लेड को ऑक्सीजन से रिएक्ट करवाओगे, सॉरी लेड ऑक्साइड को आप रिएक्ट कर रहे हो कार्बन से, तो बन रहा है यहाँ पर क्या, पीबी और सी ओ टू अलग हो रहा है, सी ओ टू अलग हो जा रहा है, यानी कि सी ओ टू के साथ कंबाइन हो रहा है और पीबी अलग हो जा रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर पहली स्टेटमेंट कहता है लेड गेटिंग रिड्यूस, तो जब लेड है वो तो रिड्यूस नहीं हो रहा, रिड्यूस कौन होता है, जिसमें से ऑक्सीजन साइड निकल जाए। मान लो पीबीओ था, अगर इसमें से ऑक्सीजन साइड निकल जाए और ये सिर्फ बचे पीबी, तो ये हो रहा है रिड्यूस, ठीक है। अगर इस पीबी में ऑक्सीजन ऐड हो जाए तो आप बोलेंगे ये ऑक्सीडाइज हो रहा है, समझ गए। ऑक्सीडाइज का मतलब जिसमें ऑक्सीजन ऐड हो रहा हो, रिड्यूस का मतलब क्या है, जिसमें से ऑक्सीजन रिमूव हो रहा होगा, ठीक है। अब इस स्टेटमेंट को वन बाय वन पढ़ते चलो, मैंने आपको ये लाइनें तो समझा दी। अब बोल रहा है लेड गेटिंग रिड्यूस्ड, क्या ये लेड रिड्यूस हो रहा है? आप बोलेंगे नहीं मैम ये तो रिड्यूस नहीं हो रहा, तो यानी ये वाली स्टेटमेंट क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी। नेक्स्ट बोला है कार्बन डाइऑक्साइड गेटिंग ऑक्सीडाइज, क्या सी ओ टू का सी में क्या ये ऑक्सीडाइज हो रहा है? नहीं, ऑक्सीडाइज में तो ऑक्सीजन ऐड होता है, पर यहाँ तो रिमूव हो रहा है, that means ये क्या हो रहा है, रिड्यूस हो रहा है, तो आप इसको भी क्रॉस कर देंगे। अगला है कार्बन is getting oxidise, तो कार्बन देखो कहाँ है, कार्बन को सी ओ टू से कंपेयर करो, यहाँ पे तो ऑक्सीजन ऐड हो रहा है, that means it oxidise, statement correct है। Then उसके बाद बोल रहा है कि lead oxidise, lead oxide is being reduce, तो लेड ऑक्साइड का क्या बन रहा है, सिर्फ लेड बन रहा है, यानी इसमें से ऑक्सीजन बाहर निकल रहा है, तो क्या हो रहा है, ये रिड्यूस हो रहा है, इसका मतलब ये वाली स्टेटमेंट भी ठीक है। तो दो स्टेटमेंट ऊपर वाली गलत है। अब क्वेश्चन क्या था कि इन स्टेटमेंट में से कौन सी स्टेटमेंट गलत है, तो कौन सी गलत है, ऑप्शन नंबर ए और बी गलत है, यानी ऑप्शन ए बोलता है क्या कि फर्स्ट और सेकंड गलत है, या फिर फर्स्ट और सेकंड गल, फर्स्ट और सेकंड गलत है, या फर्स्ट सेकंड थर्ड गलत है, या फिर सारी ही गलत है। कौन सा ऑप्शन आपका ठीक होगा? ये क्वेश्चन मतलब यहाँ पे गलत दे रखा है, दोनों ऑप्शन सेम सेम दे रखे हैं दोनों टाइम, तो ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा, बी भी ठीक है, because of reason क्या है, क्योंकि यहाँ पर दोनों में सेम आंसर आपको दिए हुए हैं। अगर यहाँ पे मान लो दिया होता थर्ड कि, अ, फर्स्ट और थर्ड, तो हम यहाँ पर ऑप्शन ए को राइट कर देते, जैसा कि यहाँ पे दिया गया ऑप्शन वन और टू is आ राइट, ठीक है।
तो इस टाइप से आपको क्लियर हो गया होगा कि इसका आंसर क्या, सॉरी इसका आंसर है आपका ऑप्शन फर्स्ट और ऑप्शन सेकेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करो। नेक्स्ट है F E O three plus A L, ये क्या बना रहे हैं, A L two O three plus F E, यानी कि फेरिक ऑक्साइड एल्युमिनियम से रिएक्शन करके एल्युमिनियम ऑक्साइड और एफ ई अलग हो रहा है यहाँ पे। तो आप क्या देख रहे हैं यहाँ पर, आप ये देख रहे हैं कि यहाँ पर जो ए एल है वो ऑक्सीजन से रिएक्शन कर रहा है, एफ ई क्या है, साइड हो जा रहा है। तो ये एक तरीके की कौन सी रिएक्शन है, ये है आपके डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, क्योंकि आपने पढ़ा है इसमें सीड्स क्या हो रही है, डिस्प्लेस हो रही है, है ना, क्योंकि जो एल्युमिनियम है यहाँ पर मोर रिएक्टिव है, सॉरी एफ ई इसमें मोर रिएक्टिव है, इसी वजह से कि एल्युमिनियम ने एफ ई की जगह ली और क्या हो गया, एफ ई को साइड कर दिया, बिकॉज एल्युमिनियम यहाँ पे ज्यादा रिएक्टिव था। ठीक है, कॉम्बिनेशन में क्या होता है, दो भी जो भी कंपाउंड होते हैं वो कंबाइन हो जाते हैं और डीकम्पोजिशन में वो ब्रेक हो जाते हैं। तो इसका हमारा सही करेक्ट आंसर क्या है, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which, uh, what happened when dilute hydrochloric acid, यानी डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड, डाइल्यूट का मतलब समझ लो, डाइल्यूट का मतलब होता है जिसमें वाटर जो है ज्यादा क्वांटिटी में होगा, यानी ऐसा हाइड्रोक्लोरिक एसिड जिसमें वाटर ज्यादा क्वांटिटी में होगा उसे बोलेंगे डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड, और जिसमें वाटर कम क्वांटिटी में होगा, हाइड्रोक्लोरिक एसिड ज्यादा होगा, उसे बोलेंगे कंसंट्रेटेड एच सी एल। ठीक है, अब यहाँ पर देखो क्या बोल रहा है कि जो आयरन अगर इसमें फिल कर दोगे तो क्या होगा। देखो जब एफ ई की रिएक्शन डाइल्यूट एच सी एल से होती है तो ये क्या फॉर्म करता है, ये बनाता है F E C L two plus H two gas, यहाँ पर क्या हो जाती है, रिमूव हो जाती है। बैलेंस करने के लिए यहाँ पे क्या लगा देते हैं, टू लगा देते हैं, अभी बैलेंस है। अब ये जो आपने रिएक्शन देखी इसमें क्या हो रहा है, देखो सबसे पहला ऑप्शन बोल रहा है कि hydrogen gas and iron chloride are produce, मतलब हाइड्रोजन गैस रिमूव हो रही है और आयरन क्लोराइड बन रहा है। बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है क्योंकि आयरन, आयरन क्लोराइड और हाइड्रोजन गैस रिमूव हो रही है यहाँ पर। ठीक है, नेक्स्ट क्या कहता है ऑप्शन, नेक्स्ट ऑप्शन कहता है chlorine gas and iron hydroxide produce, बिल्कुल गलत है। No reaction takes place, reaction तो हो रही है, ये ऑप्शन भी गलत है। Iron salt and water, water तो प्रोड्यूस हो ही नहीं रहा, यानी ये वाला ऑप्शन भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। नेक्स्ट क्या है, जेड एन ओ और सी ये मिलके बनाते हैं, जिंक साइड हो जाता है और सी ओ अलग हो जाता है। यहाँ पे देखो जेड एन ओ किसमें बदल जाता है, जेड एन में बदल जाता है, यानी क्या हो रहा है, reduction of sorry oxygen remove हो रहा है, ऑक्सीजन रिमूव हो रहा है, दैट मीन्स यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पर हो रहा है रिडक्शन, क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है। अगर वहीं पर मैं आपसे बात करूं सी से सीओ में क्या हो रहा है, ऑक्सीजन ऐड हो रहा है, इसका मतलब आप बोलेंगे मैम यहाँ तो ऑक्सीडेशन हो रहा है। अब इन इस रिएक्शन में जहाँ पर ऑक्सीडेशन और रिएक्शन दोनों, रिडक्शन दोनों साथ साथ होते हैं, उस रिएक्शन को हम कहते हैं रिडॉक्स रिएक्शन। आर ई डी मतलब रिडक्शन, ओ एक्स मतलब क्या होता है, ऑक्सीडेशन। यानी इस रिएक्शन में क्या हो रहा है, आप बोलेंगे मैम बोथ हो रहा है, रिडक्शन भी हो रहा है, ऑक्सीडेशन भी हो रहा है, that means in this reaction redox reaction is occur. तो ये क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, देन इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन की, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट है ए जी एन ओ थ्री को रिएक्ट कर रहे हैं एन ए बी आर से, तो क्या बन रहा है। अब इस रिएक्शन को ध्यान से देखो क्या हो रहा है, ए जी A G B R combine हो रहा है यहाँ पर, और ये जो N A N O three है वो कंबाइन हो रहा है, ठीक है। इसका मतलब इसके अंदर हो रही है डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। क्या हो रहा है? डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन यहाँ पर form, sorry, double displacement reaction का ऑप्शन कौन सा? ऑप्शन नंबर सी। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है which of the following is respiration. आपको पता है रेस्पिरेशन में क्या होता है, जो ग्लूकोज हमारी बॉडी में बनता है, यानी कि C six S twelve O six, ये जो ग्लूकोज है ये रिएक्शन करता है, जो हम ऑक्सीजन लेते हैं एनवायरनमेंट से, उस ऑक्सीजन से रिएक्शन करता है और क्या बनाता है, ये यहाँ पर बनाता है कार्बन, ये बनाता है यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और ये बनाता है एनर्जी, ठीक है। अब जिस रिएक्शन में एनर्जी रिलीज होती है तो उसे हम क्या बोलते हैं, जब एनर्जी या हीट एनर्जी रिलीज होगी उसे हम बोलते हैं एक्सोथर्मिक रिएक्शन। अब एक्सो वर्ड में याद रखो, एक्सो का मतलब होता है एग्जिट, एग्जिट से रिलेट कर लो इसको, एक्सो को एग्जिट से रिलेट करोगे इसका मतलब हीट क्या होगी, रिलीज होगी। अगर वहीं आ जाए एंडो और थर्म का मतलब होता है हीट, तो एक्सोथर्मिक में वो होगा जिसमें हीट क्या होगी, रिलीज होगी, एक्सोथर्मिक में हीट रिलीज यानी एग्जिट होगी, और एंडोथर्मिक में हीट क्या होगी, एब्जॉर्ब होगी। दोनों तीनों कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए। यानी कि मैंने आपको बताया कि रेस्पिरेशन के अंदर क्या होता है, हीट रिलीज होती है, एनर्जी रिलीज होती है, इसलिए उसको क्या बोलेंगे, एक्सोथर्मिक रिएक्शन हम बोलेंगे। यानी इसका ऑप्शन हो जाएगा क्या, एक्सोथर्मिक रिएक्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which of the following medicine is use to treated in indigestion. यानी जब हमें इनडाइजेशन की, यानी हमारा खाना ठीक से डाइजेस्ट नहीं हो रहा है, उस टाइम पे हम जिस मेडिसिन का यूज़ करते हैं, क्योंकि हमारे स्टमच में एसिडिटी हो जाती है, उसको न्यूट्रल करने के लिए हम बेस का यूज़ करते हैं, जो कि आप चैप्टर टू के अंदर देखेंगे। तो यहाँ पर जो मेडिसिन यूज़ करी जाती है उसका नाम है एंटासिड। क्या नाम है उसका? एंटासिड उसका नाम होता है। तो ऑप्शन नंबर ये दे रखा है आपको, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या है, why edible contain edible containing oil and fat are flush with nitrogen. बोल रहा है एडिबल का मतलब होता है जो खाने के सामान होते हैं, जो भी खाने के सामान होते हैं उसके अंदर बोल रहा है कि जो भी एडिबल खाने पीने की चीज़ें होती हैं जिसके अंदर ऑयल और फैट होता है, तो उसके अंदर नाइट्रोजन गैस को क्यों फिल करवाते हैं। रीज़न ये है ताकि रेंसिडिटी से प्रिवेंट हो सके, क्योंकि जो ये फूड है जब ये ऑक्सीजन से रिएक्ट करता है तो क्या होता है, ऑक्सीडेशन हो जाता है, और ये फूड कैसा हो जाता है, अनप्लीजेंट स्मेल देने लग जाता है, अनप्लीजेंट टेस्ट देने लग जाता है। इसके बाद क्या होता है, बहुत बेकार लगता है हमें, है ना, और वो क्या हो जाता है उसे हम कहते हैं रेंसिडिटी। तो इसमें से क्या हो जाएगा, देखो टू प्रिवेंट रिडक्शन बिल्कुल गलत, टू प्रिवेंट ऑक्सीडेशन ये ठीक है, यानी यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट चलो, नेक्स्ट है option number, question number nine, what is the common name of N A H C O three, यानी सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट किसका कॉमन नेम है? तो ये जो है आपका बेसिकली ये कॉमन नेम है आपका बेकिंग सोडा का। किसका है? बेकिंग सोडा। तो बेकिंग सोडा देखो ऑप्शन में कहाँ दिख रहा है आपको, एक सेकेंड, यस, जो बेकिंग सोडा है वो ऑप्शन नंबर सी है, यानी इसका आंसर हो जाएगा बेकिंग सोडा। और साथ साथ मैं आपको ये भी बता देती हूँ जो जिप्सम होता है, जिप्सम का फॉर्मूला होता है C A S O four dot two mole of water, ये है आपका जिप्सम का फॉर्मूला। नेक्स्ट इसके बाद है ब्लीचिंग पाउडर। ब्लीचिंग पाउडर होता है C A O C L two, ये ब्लीचिंग पाउडर का फॉर्मूला है। Then इसके बाद बेकिंग सोडा तो मैंने अभी बताया था क्या होता है, N A H C O three, this is the baking powder, powder. और इसके बाद क्या है वॉशिंग सोडा। वॉशिंग सोडा होता है क्या, C A S O four dot, sorry एक सेकेंड, यहाँ पर इसको करेक्ट करो आप, यहाँ पर है N A two C O three dot ten mole of water. क्या लिखना है यहाँ पर, टेन मोल ऑफ वाटर जो होगा ये फॉर्मूला हो जाएगा आपका किसका, वॉशिंग सोडा का आपका फॉर्मूला हो जाएगा। तो इन सारी चीजों को आप एक बार नोट कर लो या तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो साथ के साथ, ताकि ये फॉर्मूलेज आपको याद रहें। नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। तो इसका आंसर जो है हमारा क्या हो जाएगा, बेकिंग सोडा हो जाएगा, इसको करेक्ट कर लो। नेक्स्ट चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है A G B R. A G B R, A G होता है यहाँ पर सिल्वर। सिल्वर, अ, ए जी बी आर की रिएक्शन जब सनलाइट की प्रेजेंस में होती है तो ये ब्रेक हो जाता है ए जी प्लस बी आर में, और ये हमारी एक डिकम्पोजिशन रिएक्शन है। कौन सी रिएक्शन है, डीकम्पोजिशन रिएक्शन है, क्योंकि इसमें जो कंपाउंड है हैवी सा ये ब्रेक हो रहा है, एक से ज्यादा चीजों में ब्रेक हो रहा है और प्लस में इसमें सनलाइट का यूज हो रहा है, तो ये एंडोथर्मिक रिएक्शन भी है क्योंकि लाइट के प्रेजेंस में ये हो रही है। और ये जो डिकम्पोजिशन है लाइट की, यानी फोटो, अ, लाइट को हम बोलते हैं फोटो, तो इसको फोटो इलेक्ट्रिक डिकम्पोजिशन हम कह सकते हैं, ठीक है। तो इसका यूज कहाँ करते हैं, तो ए जी बी आर जब सनलाइट की प्रेजेंस में रिएक्शन होती है तो ये रिएक्शन हम व्हाइट एंड ब्लैक फोटोग्राफी में इसका यूज करते हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी। वाइट वॉशिंग में हम यूज करते हैं क्विकलाइम का, सॉरी स्लैक्ड लाइम का, जो होता है सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, इसका कॉमन नेम है स्लैक्ड लाइम। इसका यूज हम करते हैं white white washing. White washing का मतलब होता है जो घरों में पेंट करा जाता है ना, पुताई करी जाती है उसके, उसको कहते हैं व्हाइट वॉशिंग। नेक्स्ट है आगे प्रोटेक्शन ऑफ कोरोजन, इसके लिए हम गैल्वेनाइजेशन प्रोसेस का यूज करते हैं, जिंक की लेयर चढ़वाई जाती है रिएक्टिव मेटल के ऊपर। तो इसके बाद चलो आ जाओ question number eleven. Question number eleven कहता है to remove permanent hardness of water sodium compound used, यानी परमानेंट हार्डनेस को रिमूव करने के लिए, वाटर की परमानेंट हार्डनेस को रिमूव करने के लिए कौन से कंपाउंड का यूज करा जाता है, तो वो आप यूज करते हो किसका, वॉशिंग सोडा। वॉशिंग सोडा का फॉर्मूला जस्ट अभी बताया था, N A two C O three dot ten mole of water, तो ये इसका फॉर्मूला हो जाएगा। एन ए ओ एच क्या होता है, ये होता है स्ट्रॉन्ग बेस, जिसका कॉमन नेम होता है कास्टिक सोडा। क्या होता है, कास्टिक सोडा इसका कॉमन नेम है। देन अगर मैं बात करूँ N A S C O three, ये तो अभी है, मैंने बेकिंग सोडा आपको बताया था, ये वही है। नेक्स्ट आ जाओ, which gas is evolved when, uh, dilute H C L is, uh, poured on, uh, granulate zinc, यानी ग्रेनुलेट जिंक के अंदर अगर आप डाइल्यूट एच सी एल को डालते हो तो क्या होगा। देखो यहाँ पर रिएक्शन को चेक करो, यानी कि जब आप जिंक की रिएक्शन एच सी एल के साथ करवाते हो तो जो आपका प्रोडक्ट बनता है वो है Z N C L two plus में एच टू गैस जो होती है यहाँ पर इवॉल्व होती है। तो इसने क्वेश्चन क्या पूछा था, कौन सी गैस इवॉल्व होगी, तो नाइट्रोजन गैस इवॉल्व होगी। तो आप यहाँ पे ऑप्शन में क्या डाल सकते हैं, नाइट्रोजन गैस। ऑप्शन देखो, ऑक्सीजन होती है, हाइड्रोजन, क्लोरीन है, एसओ टू, हाइड्रोजन गैस, तो option number B is a correct. Next है क्वेश्चन नंबर थर्टीन। क्वेश्चन नंबर थर्टीन कहता है कि जो सी ए ओ यानी कैल्शियम ऑक्साइड की रिएक्शन जब वाटर से करते हैं तो क्या बनाता है। अभी जस्ट मैंने आपको बताया था सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, इसका कॉमन नेम क्या है, स्लैक्ड लाइम। यानी इस स्लैक्ड लाइम को जो चूना होता है इसका कॉमन नेम है क्विक लाइम। क्या है, क्विक लाइम। क्विक लाइम को जब वाटर के साथ रिएक्ट करवाते हैं तो क्या बनता है, स्लैक्ड लाइम बनता है, प्लस में हीट प्रोड्यूस होती है। यानी ये एक एक्सोथ-, एक्सोथर्मिक रिएक्शन का भी एग्जाम्पल है। और ये क्या है, देखो दोनों चीजें आपस में कंबाइन हो रही हैं तो ये कॉम्बिनेशन रिएक्शन का भी एक एग्जाम्पल है। तो यहाँ पे देखो कहीं पर एक्सोथर्मिक नहीं है तो ये कॉम्बिनेशन रिएक्शन का एक एग्जाम्पल है। और ये स्लैक्ड लाइम है, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, और ये क्या है, क्विक लाइम इसका कॉमन नेम है। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर है आपका, अ, fourteen. C six H twelve O six oxygen के साथ रिएक्ट करता है, बनाता है कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और एनर्जी। ये, ये क्वेश्चन मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि जब ग्लूकोज रिएक्ट करता, मतलब रेस्पिरेशन क्या होता है, रेस्पिरेशन बेसिकली यही प्रोसेस है जो मैंने आपको रिएक्शन बताई थी। तो बोल रहा है इस टाइप, इस, अ, what is special name of this reaction, इस रिएक्शन का स्पेशल नेम क्या है, रेस्पिरेशन मैंने पहले ही बताया था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या है कि जो breaking of water by electrolysis, यानी इलेक्ट्रिसिटी के प्रेजेंस में जब किसी कंपाउंड का डिकम्पोजिशन आप करवाते हैं तो उसे कहते हैं इलेक्ट्रोलाइसिस। तो इलेक्ट्रोलाइसिस के अंदर बोल रहा है अगर वाटर को ब्रेक करवाओगे तो कितने मॉलिक्यूल मोल रेशो बनेगा हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का। तो यहाँ पर जो रेशो बनेगा टू रेशो वन का होगा। इसका मतलब क्या हो गया कि जो हाइड्रोजन है वो तो होंगे टू और ऑक्सीजन कितने होंगे, सिर्फ one. Next what is the, uh, chemical formula of lead nitrate. Lead का मतलब क्या होता है, पीबी होता है। नाइट्रेट मतलब क्या होता है, एनओ थ्री होता है। ठीक है, अब जो पीबी होता है, इसकी जो वैलेंसी होती है वो होती है वन और एनओ टू, एक मिनट, इसकी वैलेंसी होती है टू और इसकी वैलेंसी होती है वन, दोनों को आपस में क्रॉस करो, आंसर क्या आएगा, P B N O three का होल ट्वाइस, ये इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन, यानी इसका जो करेक्ट आंसर है वो है P B N O three का होल ट्वाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन है ए जी बी आर जब ब्रेक हो रहा है ए जी बी आर में, और यहाँ पर क्या होता है, ये with the presence of light होता है, बताया था मैंने आपको इसमें लाइट का यूज होता है। तो जब लाइट का इसमें यूज हो रहा है तो इसका मतलब इसमें तो लाइट और हीट यानी एब्जॉर्ब हो रही है, तो ये रिएक्शन कैसी होगी, एंडोथर्मिक रिएक्शन का एग्जाम्पल होगी। तो यहाँ पर आपको डाल देना है एंडोथर्मिक रिएक्शन। अगर यहाँ पे लिखा होता है डिकम्पोजिशन तो हम डिकम्पोजिशन भी ऑप्शन में ले सकते थे। नेक्स्ट क्या है, C O, C U O S two से रिएक्ट कर रहा है, बना रहा है C U S two O. तो आप यहाँ पे एक चीज देखो, सी यू ओ से सी यू बन रहा है और एस टू से बन रहा है एस टू ओ, यानी यहाँ पर तो हो रहा है सी यू से सी यू ओ से सी यू बन रहा है, यहाँ पर हो रहा है रिडक्शन, और ये एस टू से बन रहा है एस टू ओ, यानी यहाँ हो रहा है ऑक्सीडेशन, यहाँ हो रहा है रिडक्शन। तो आपको यहाँ पे क्या पता चला, इसके अंदर दोनों रिएक्शन एक साथ हो रही है, that means it's a redox reaction. Redox reaction की डेफिनेशन होती है कि in this reaction oxidation and reduction occur simultaneously are called redox reaction. Next one is 19, uh, formula of ferric oxide. Ferric मतलब होता है एफ ई और ऑक्साइड मतलब ऑक्सीजन के साथ आप रिएक्शन करते हो, तो यहाँ पर जो एफ ई जो आयरन होता है उसकी वैलेंसी होती है थ्री और ऑक्सीजन की वैलेंसी होती है टू। जब आपस में इनको क्रॉस करते हैं तो हमारा जो आंसर आता है वो क्या आएगा, F E two O three. और ये हमारा आंसर है, ये हमारा फॉर्मूला होता है किसका, फेरिक ऑक्साइड का फॉर्मूला होता है। Next one is twenty question number, क्या कह रहा है कि जो सी ए ओ यानी क्विक लाइम के रिएक्शन जब वाटर से करते हो तो ये स्लैक्ड लाइम बनाता है, और इसके अंदर मैंने आपको बताया था हीट रिलीज होती है। हीट रिलीज का मतलब क्या है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, एक्सोथर्मिक ये आंसर है। अगर यहाँ पर दिया होता कॉम्बिनेशन तो हम कॉम्बिनेशन भी लिख सकते थे, बट यहाँ पर कोई कॉम्बिनेशन का एग्जाम्पल नहीं है, जिस वजह से हम यहाँ पे क्या दे रहे हैं, exothermic. Next one is, next question है आपका twenty one. Twenty one question को देखो, M N O plus S two, H C L, और ये बना रहा है M N C L two और एस टू ओ और सी एल गैस जो होती है यहाँ पर रिमूव हो रही है। अब यहाँ पर आप एक चीज को नोटिस करो, क्या नोटिस करोगे कि एम एन ओ से क्या बन रहा है, एम एन सी एल बन रहा है यहाँ पर, ठीक है, यानी इसमें ऑक्सीजन तो है नहीं, ऑक्सीजन रिमूव हो गया, पर जब आप ले रहे हो H two, uh, sorry, H C L को, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, ऑक्सीजन ऐड हो रहा है, तो इसमें क्या है, ऑक्सीजन ऐड भी हो रहा है, रिमूव भी हो रहा है, तो this reaction is also called redox reaction. Next one is formula is lead chloride. Lead का फॉर्मूला होता है पीबी, लेड का सिंबल, और क्लोरीन का सिंबल होता है सीएल। तो लेड क्लोराइड हमने पहले भी पढ़ा था, P B C L two मैंने आपको पहले, सबसे पहले यही बताया था आई थिंक सो। तो P B C L two इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। P B C L two कहाँ दिख रहा है, option number B. Next is our twenty three question बोल रहा है कि जो एस टू की रिएक्शन अगर ओ टू से करवाओगे तो ये क्या हो रहा है, कंबाइन हो रहा है। कंबाइन हो रहा है मतलब क्या है, कॉम्बिनेशन रिएक्शन का एग्जाम्पल है। तो कॉम्बिनेशन एग्जाम्पल आपको दिख रहा है ऑप्शन नंबर ए, तो यही हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर twenty four. Twenty four में आप क्या दिख रहे हैं कि एफ ई के रिएक्शन है सी यू एस ओ फोर से करवा रहे हैं, तो एफ ई जो है मोर रिएक्टिव है कंपेरिजन टू सी ओ, तो इसलिए ये इसको डिस्प्लेस कर देगा, इसकी जगह को बदल देगा और क्या बन जाएगा, F E S O four और सी यू गैस क्या हो जाएगी, रिमूव। तो ये किसका एग्जाम्पल है, ये डिस्प्लेसमेंट का एग्जाम्पल है। तो डिस्प्लेसमेंट दिख रहा है ऑप्शन नंबर बी में, तो यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है question number twenty five. Question number twenty five में क्या हो रहा है, F E two O three ferric oxide react कर रहा है एल्युमिनियम से, क्या बना रहा है, एल्युमिनियम ऑक्साइड एफीसाइड। यानी कि जो, अ, यहाँ पर है एल्युमिनियम ऑक्साइड बन रहा है। रीजन क्या है, क्योंकि जो एल्युमिनियम है वो मोर रिएक्टिव है एफ ई से, इसलिए एफ ई को उसने डिस्प्लेस कर दिया, एफ ई साइड हो गया। तो ये भी किसका एग्जाम्पल है, डिस्प्लेसमेंट का। तो डिस्प्लेसमेंट दिख रहा है हमें ऑप्शन नंबर बी, तो option number B is the correct. Question number twenty six is the calcium hydroxide का फॉर्मूला आपको बताना है। तो कैल्शियम और हाइड्रोक्साइड होता है ओ एच, कैल्शियम का सिंबल होता है यहाँ पर, कैल्शियम की वैलेंसी होती है टू, हाइड्रोक्साइड की होती है वन। तो यहाँ पर आप देखोगे क्या बनेगा, यहाँ पर बनेगा आपका, यहाँ पर बनेगा सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, क्योंकि सी ए तो एक ही था, इसकी वैलेंसी एक था, क्रॉस कर दोगे आप इधर जाके तो, और ऑक्सीजन कितने हैं दो, इसलिए इस तरीके का इसका फॉर्मूला बन जाएगा और इसका कॉमन नेम क्या है, slaked lime. Next one is C A C O three, calcium carbonate की रिएक्शन आप कर रहे हो और कैल्शियम कार्बोनेट होता है लाइम स्टोन। क्या होता है, लाइम स्टोन, लाइम स्टोन। मैंने यहाँ पर आपको तीन कॉमन नेम बताए थे, C O is a quicklime, ये क्विकलाइम है, ये लाइम स्टोन है और सी ओ एच को होल ट्वाइस स्लैक्ड लाइम। तो यहाँ पर इस टाइप की चीजें हैं, जब ये लोग आपस में रिएक्ट कर रहे हैं तो आप क्या दिख रहे हैं यहाँ पर, ये हैवी सा कंपाउंड दो चीजों में टूट जा रहा है। टूटना मतलब क्या होता है, डिकम्पोज होना, टूटना। तो यहाँ पर क्या एग्जाम्पल आपको दिख रहा है, तो डिकम्पोजिशन है ना, और यहाँ पर देखो डिकम्पोजिशन एग्जाम्पल आपको दिख रहा है, ये रहा डिकम्पोजिशन आपको दिख रहा है ऑप्शन नंबर बी में, तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है question number twenty eight. Question number twenty eight कह रहा है which gas is produce when granulate zinc is added dilute hydrochloric acid. ये क्वेश्चन रिपीट है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट इसका आंसर है हाइड्रोजन गैस, जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही बताया था। Next one is question number twenty nine, check करते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन कह रहा है कि सोडियम सल्फेट का फॉर्मूला क्या होगा। सोडियम का मतलब होता है एन ए और सल्फेट होता है क्या, एस ओ फोर। ये दोनों आपस में रिएक्ट करेंगे, देखो इसमें ऑप्शन एक ही दिख रहा है आपको, ऑप्शन नंबर सी, तो यही हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, है ना। Option number C is correct. Next क्या है, question number thirty. Question number thirty में ए जी एन ओ थ्री के रिएक्शन आप एन ए सी एल से करवा रही हो तो क्या बना रहा है, ए जी सी एल और एन ए एन ओ थ्री। तो ए जी सी एल, ए जी सी एल बन रहा है यहाँ पर इस टाइप से, और एन, एन ए N A N O three ये कंबाइन हो रहा है। एक सेकंड मैं दूसरे कलर का यूज़ करती हूँ। N A N O three एक साथ कंबाइन हो रहा है। तो ये क्या है? ये डबल डिस्प्लेसमेंट का एग्ज़ाम्पल है। तो ये किसका एग्ज़ाम्पल डबल डिस्प्लेसमेंट देखो ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है तो यही हमारा क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन क्या कहता है? फेरिक ऑक्साइड आपको दे रखा है यहाँ पर F E two O three इसके रिएक्शन आप करवा रहे हो एल्यूमिनियम के साथ तो क्या हो रहा है? ये आपस में ये रहा एफ़ ये क्या हो रहा है? एफ़ ई ने एल्युमिनियम ने एफ़ ई को डिस्प्लेस कर दिया, ये खुद इसकी जगह पे आ गया तो आपको ये तो पता था ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है और यहाँ पर पूछा गया है, क्या क्वेश्चन पूछ रहा है कि इसमें से कौन सा रिड्यूस हो रहा है? रिड्यूस का मतलब क्या होगा? जिससे ऑक्सीजन रिमूव हो रहा होगा। तो ऑक्सीजन किससे रिमूव हो रहा है? F E two O three यानी इससे ये बन रहा है एफ़ ई यानी इससे ऑक्सीजन रिमूव हो रहा है। अगर क्वेश्चन रिड्यूस की जगह पूछ लेता कौन ऑक्सीडाइज हो रहा है तो आपको क्या पता है कि इसमें से कौन ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर रहा है? तो ऑक्सीजन से रिएक्ट कर रहा है कौन? A L two O three यानी A L two O three क्या हो रहा है? ऑक्सीडाइज हो रहा है। अगर पूछता ऑक्सीडाइज तो आप आंसर लगाते A L two O three पर इसने पूछा था रिड्यूस रिड्यूस के लिए हम क्या लगाएँगे? F E two O three तो अब इस हिसाब से देखो आपको आंसर कहाँ दिख रहा है? F E two O three F E two O three is option number A it's right question number thirty two zinc oxide के रिएक्शन आप कर रहे हैं कार्बन के साथ तो बोल रहा है इनमें से कौन सा रिड्यूस हो रहा है? रिड्यूस का मतलब क्या होगा? जिससे ऑक्सीजन रिमूव हो रहा होगा। तो चेक करो जिंक ऑक्साइड से जिंक बन रहा है, यानी ऑक्सीजन रिमूव तो आंसर क्या हो जाएगा? जेड एन ओ यानी जिंक ऑक्साइड। अगर यहाँ पे रिड्यूसिंग की जगह पूछ लेता ऑक्सीडाइजिंग तो आप क्या ऑप्शन लगाते हैं? ऑप्शन नंबर मतलब इसमें कार्बन इसका आंसर होता है, ठीक है? यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट बताते हैं बट अभी फ़िलहाल कौन सा करेक्ट है? इसमें है zinc oxide is a right answer. Next question number thirty three which gas is use to prevent rancidity rancidity को प्रिवेंट करने के लिए नाइट्रोजन गैस का यूज़ करा जाता है। और हाँ क्लास अगर आपसे ये पूछ लें कि आ, क्या कहते हैं नाइट्रोजन से पहले कौन सी गैस का यूज़ करा जाता था तब आप बताएँगे कि option number B is hydrogen gas का यूज़ करा जाता था नाइट्रोजन से पहले बट वो इतना इफेक्टिव नहीं रहा जिस वजह से क्या करते हैं नाइट्रोजन गैस का यूज़ करते हैं। Question number thirty four which one of the example of exothermic reaction इनमें से कौन सा एक्सोथर्मिक का एग्जाम्पल है? एक्सोथर्मिक का मतलब क्या होता है? जिसमें हीट रिलीज होगी। हीट रिलीज किसमें हो रही थी? क्यूक्लाइम चेन स्लैग लाइम ये वाला मैंने आपको बताया था। यानी कि सी ए ओ जब वाटर से रिएक्ट कर रहा था तो ये बना रहा था सी ए ओ एच का होल ट्वाइस और प्लस में हीट भी रिमूव हो रही थी। तो यही ऑप्शन हमारा सही है, option number is right. Question number thirty five, यहाँ पे मैंने आपको पहले बताया था ए जी बी आर, इसमें क्या है, ये सनलाइट के प्रेजेंस में रिएक्शन होती है जिसका यूज़ हम करते हैं व्हाइट एंड ब्लैक फोटोग्राफी के अंदर। और ये कौन सी रिएक्शन थी? डिकम्पोजिशन। तो इसमें देख लो डिकम्पोजिशन कहाँ आ रहा है, और इसमें हीट एब्जॉर्ब हो रही थी ना, हीट की प्रेजेंस में हो रही थी, तो इसका मतलब ये एक्सोथर्मिक तो है नहीं, कौन सी है? एंडोथर्मिक है। तो इसमें क्या हो जाएगा, ये डिकम्पोजिशन भी है, ठीक है, और एंडोथर्मिक भी, यानी ऑप्शन ए और बी दोनों ही करेक्ट है, यानी option number C is a right. Next is a question number thirty six के तरफ मूव करते हैं।
Question number thirty six, question number thirty six कह रहा है what type of reaction is combination reaction of natural gas, sorry combustion of natural gas. बोल रहे हैं कम्बक्शन ऑफ नेचुरल गैस कौन से टाइप की रिएक्शन होती है। जब आप किसी चीज़ को जलाते हैं तो क्या होता है, हीट रिलीज होती है, एनर्जी रिलीज होती है, इसका मतलब वो क्या है, एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। Question number thirty seven, what is formula of glucose, ये मैंने आपको पहले भी बताया था, तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि क्या इसका आंसर है। Question number thirty eight, zinc oxide की रिएक्शन कार्बन से कर रहे हैं, जिंक प्लस ऑक्सीजन, इसमें से बोल रहा है ये कौन सी रिएक्शन है, तो आपको पता है इसमें से जेड एन ओ से क्या बन रहा है, जिंक बन रहा है, ऑक्सीजन रिमूव, और सी से क्या बन रहा है, सी ओ टू। ये दोनों रिएक्शन क्या हो रही है, oxidation reduction, that means it is a redox reaction. Question number thirty nine, dash is a green house gas, इनमें से कौन सी ग्रीन हाउस गैस है, तो इनमें जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो ग्रीन हाउस गैस है, बिकॉज ये इसको इफेक्ट करती है बहुत ज़्यादा अमाउंट में, तो इसलिए कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि C O two is a correct answer. अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी है तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही और वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि और वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत ही मिल जाए। Thank you so much watching this video.